अगर तुम मुझे आँख दिखाओगे तो मैं भी तुम्हें आँख दिखाऊँगा।
तो क्या इस बार चौदह के चौदह सीटों का टारगेट है?
बिल्कुल।
लोकसभा चुनाव में अब बहुत ही कम समय बचा है। ऐसे में तमाम राजनीतिक दल जो है वो अपने अपने तरीके से तैयारियों में जुट चुका है। ऐसे में केंद्र सरकार के नौ वर्ष पूरे भी हुए, तमाम राज्यों में केंद्रीय मंत्री पहुंचकर सरकार के कामकाज को भी गिनाया है। Jharkhand में क्या तैयारी है लोकसभा चुनाव को लेकर के, हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी प्रवक्ता ptraul shahadev जी। प्रतुल जी, केंद्रीय मंत्री यहाँ भी आए, नौ वर्ष के कार्यकाल में जो अपनी उपलब्धियां थी वो गिनाए, कितना तेजी है चुनाव की तैयारी को लेकर?
मदन जी, आप तो जानते हैं कि हमारे पार्टी के लिए बड़ा फेमस स्लोगन है कि हम 24 into seven into three sixty five चुनाव के लिए तैयार रहते हैं, यानी पाँचों वर्ष हम चुनाव के लिए तैयार रहते हैं। मैं इसे थोड़ा विस्तार से समझाता हूँ कि हम चुनाव के लिए कैसे तैयार रहते हैं। देखिए, हम बूथ कमिटीज़ को सशक्त करते रहते हैं पाँचों वर्ष, और बूथ कमिटीज़ के जरिए जो अंतिम पायदान पर खड़ा व्यक्ति है उसकी समस्याओं का समाधान ढूँढने की कोशिश करते हैं। जहाँ हमारी सरकार होती है वहाँ सरकार से काम कराते हैं, जहाँ विपक्ष में होते हैं वहाँ हम अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं, उस आम आदमी की आवाज़ बुलंद करते हैं। तो हम जनता से पाँचों वर्ष कनेक्ट रहते हैं। तो इसलिए आप समझ सकते हैं कि हम चुनाव के मोड में हमेशा रहते हैं, क्योंकि जनता का समर्थन मिलता रहता है। Jharkhand में भी हम, हम विपक्ष में हैं, हालांकि आंकड़ों पर अगर आप देखेंगे तो हमें पचास लाख वोट मिले थे लोकसभा, माफ़ कीजिएगा, विधानसभा चुनाव में, और जो सत्ताधारी गठबंधन है उसे सिर्फ बावन लाख वोट मिले थे। बावन लाख, दो लाख वोट के अंतर पे वो हमसे काफ़ी सीटें जीत गई। आजसू को सात लाख वोट मिला था, तो कहीं ना कहीं गठबंधन नहीं होने की खामियाजा हमें भुगतनी पड़ी थी। सात लाख संतावन लाख वोट हमारे होते अगर सात चुनाव लड़ते और दो बावन लाख उनके होते। खैर, ये तो इतिहास की बात हो गई। आजसू हमारे गठबंधन में वापस आ गया और हम बेहतर परिणाम की अपेक्षा कर रहे हैं। और हमारे यहाँ लगातार कार्यक्रमों की श्रृंखला शुरू हो गई है। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के साथ जनरल वी के सिंह साहब की बैठक हुई जो केंद्र में मंत्री हैं। इसके अतिरिक्त मीडिया के साथ इंटरेक्शन हुआ, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के जरिए दिखाया गया। फिर हम लोकसभा में, हर एक विधानसभा में एक बड़ा स्थल खोज रहे हैं, दो दो स्थल जहाँ पे हमने अच्छा कार्य किया हो उसे लोगों को बताएंगे। इसके अतिरिक्त मीडिया से संवाद होगा, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होगा लोकसभा के स्तर पे। इसके अतिरिक्त जो हमारे लगातार जितने कार्यक्रम हैं वो चलते रहेंगे। महाजनसंपर्क अभियान भी चलता रहेगा और सभी संयुक्त मोर्चा की बैठक भी होगी, ओबीसी, युवा, महिला मोर्चा, और ये विधानसभा स्तर पर करेंगे हम। और हमारी जो उपलब्धियां हैं नौ वर्षों की, और ये तो सब मानते हैं कि नौ वर्ष जो है ना, ये डिफाइनिंग ईयर्स है मोदी गवर्नमेंट के। इसमें तीन सौ सत्तर आर्टिकल ख़त्म हुआ जो लगता था कभी ख़त्म नहीं होगा, पैंतीस ए ख़त्म हुआ। इसके अतिरिक्त जो हमारे यहाँ ट्रिपल तलाक के ज़रिए महिलाओं का एक तरीके से शोषण होता था वो समाप्त हुआ। और राम मंदिर भी अब मुझे लगता है चंद महीनों की बात है, भव्य रामलला का मंदिर का उद्घाटन होगा। और हम लोगों ने करोड़ों घर बनाए प्रधानमंत्री आवास में, दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ योजना आयुष्मान भारत की लॉन्चिंग की, अस्सी करोड़ लोगों को हम लोगों ने राशन मुहैया कराया कोरोना के डिफ़िकल्ट टाइम्स में और प्राइवेट कंपनियों को पूरी मदद करके कोरोना का वैक्सीन रिकॉर्ड समय में दिया और जिसे सिर्फ देश में नहीं दूसरे देशों में भी हम लोगों ने भेजा। तो ये मोदी सरकार के नौ साल बहुत डिफाइनिंग है और हमें उम्मीद है कि जनता हमें फिर से 2024 में अच्छा जनादेश देगी।
चेहरे मोदी जी होंगे, ये लगभग तय रहता है बीजेपी के चुनाव में, लेकिन जो आपके लोकल प्रतिनिधि यानी कि जो सांसद हैं, उनको लेकर के क्या कोई सर्वे भी होने के जा रहा है जिससे कि आकलन किया जाएगा उनके कामकाज, उनके क्षेत्र में कितना विकास, ये तमाम चीज़ें सर्वे भी हो रही है?
नहीं, ये ये सब पार्टी के आंतरिक मुद्दे हैं, इस पर सार्वजनिक टिप्पणी करना उचित नहीं। लेकिन हम हमेशा प्रयास करते हैं कि जो हमारे विधायक और सांसद अच्छा काम कर रहे हैं उसे और अच्छा बनाया जाए, जो जनता की समस्याएं और अच्छे से उन तक पहुंचे, यह लगातार होता रहेगा। और मोदी जी तो हमारे चेहरे हैं, इसमें कोई संशय किंतु परंतु बिल्कुल नहीं है। मोदी जी के नेतृत्व में भारत ने एक बड़ी अंगड़ाई ली। आप खाली दो उदाहरण सब समझे कि कैसे हमारा देश बदला है। पहले चाइना हमारे बॉर्डर में घुस आता था, कुछ नहीं होता था। इस बार तो हमारे जवानों ने शहादत दी, अगर उन्होंने छुरे चलाए तो इन्होंने भी चार छुरे चलाए और शहादत देकर इनको घुसने नहीं दिया। ये जबकि नेहरू जी के समय में हज़ारों किलोमीटर पे चीन ने कब्जा कर लिया था स्काई चीन का इलाका, और नेहरू जी ने कहा था कोई बात नहीं, उस इलाके में तो एक घास भी नहीं उगता। दूसरा एक बड़ा उदाहरण मदन जी, जब ब्रिटेन में हमारे उच्चायोग में, यानी वहाँ के जो हमारी कमिश्नरी है, वहाँ पर राजदूत के कार्यालय में जो वहाँ खालिस्तानी समर्थक थे उन्होंने भारत का तिरंगा उतार दिया, अपमानित किया। तो भारत ने क्या किया, यहाँ ब्रिटेन जो एम्बेसी थी उसके बाहर जो सुरक्षा थी उसे 80 परसेंट हटा दिया, सिर्फ टोकन छोड़ा। तो ये नया भारत है। अगर आप हमारे उच्चायोग की रक्षा नहीं करेंगे तो हम आपके यहाँ उच्चायोग की क्यों रक्षा करें? This is the new India. उसके बाद ब्रिटेन ने अपनी गलती स्वीकारी और उच्च स्तरीय बातचीत हुई, फिर यहाँ सुरक्षा बहाल हुई। वहाँ उन्होंने वादा किया कि खालिस्तानी समर्थकों पर कड़ी कार्रवाई होगी। तो ये क्या आप मनमोहन सिंह के समय में आप ऐसी अपेक्षा कर सकते थे? अगर तुम मुझे आंख दिखाओगे तो मैं भी तुम्हें आंख दिखाऊंगा।
तो क्या इस बार चौदह के चौदह सीटों का टारगेट है?
बिल्कुल, देखिए पिछले बार भी हम बारह सीट जीते थे, एक सीट आजसू जीता था गठबंधन में, तो दो सीटों पे हमारी हार हुई थी और दो उन दो सीटों पर तो हम लोगों ने विशेष फोकस किया है। अमित शाह जी का भी दौरा हो चुका है दोनों सीटों पर। हमें उम्मीद है कि जो कमियां रह गई थी पिछले बार और पिछले दो तीन चुनावों के आप ट्रैक रिकॉर्ड को देखें तो हम उन ग्यारह बारह सीटें यहाँ जीतते आए हैं। तो इस बार फोर्टीन ज़ीरो का लक्ष्य है और जिस तरीके का हेमंत सोरेन ने अपने साढ़े तीन वर्षों में कार्य किया है तो हमारे लक्ष्य को उन्होंने आसान बना दिया है।
तो बिल्कुल बीजेपी अपने आंतरिक तरीकों से अपने ही जो सांसद हैं उनके कार्य को भी एक टटोलने की कोशिश करेगी एक सर्वे के माध्यम से। फिलहाल बीजेपी आश्वस्त है कि आजसू के साथ गठबंधन होने से फिर से एक बार चौदह सीटों पर कब्जा जमाएगी। अपने सहयोगी नितिन के साथ मदन सिंह, न्यूज़ बाइस्कोप, रांची।